Kharcha Pani is brought to you by LivogenTonic. थकान और कमजोरी से दे आज़ादी।
क्या हुआ? गाड़ी ज्यादा बड़ी है?
<laughs> गाड़ी? अरे काश मुझमें ये सोफा पुश करने की ताकत होती।
थकान और कमजोरी खून में आयरन की कमी के लक्षण हैं। लीजिए LivogenTonic. इसमें है ऑर्गेनिक आयरन और कई ऐसे तत्व जो दें कमजोरी से आजादी।
नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है, मेरे साथ फ्रेम में अंशुमान जी हैं। ये kharcha-pani है, सोमवार का पहला kharcha-pani। आप लोगों के लिए एक सूचना है, kharcha-pani हम लोग दोबारा शूट कर रहे हैं। <laughs> kharcha-pani दरअसल हम लोग आज जो आप लोगों के सामने ये एपिसोड आ रहा है इसको हम लोग शूट कर चुके थे और वो एपिसोड हो सकता है आप लोग कल में देखें तो आपको उसमें सोमवार सुनाई दे, हफ्ते का पहला kharcha-pani सुनाई दे, अंशुमान जी बोलते सुनाई दे कि सप्ताह के पहले संस्करण में आपका स्वागत है, तो भौचक मत होइएगा। एक वो खबर है जरूरी, इसको हम अलग डिस्कस करेंगे, एक ये खबर है जरूरी जिसको हम आज डिस्कस करेंगे। तो हम लोगों ने सोचा कि खबरों को आपके लिए, दर्शकों के लिए प्रायोरिटाइज किया जाए। अंशुमान जी, क्या-क्या खबरें हैं आज?
सिद्धांत, <clears throat> आपका स्वागत है, है और kharcha-pani में दर्शकों का सबका स्वागत स्वागत है। खबरों की दुनिया हमसे तेज चलती है, ये एहसास हमको बार बार होता होता है और हम जब भी कभी खबरों को अपनी चतुरता से, चालाकी से हराने की कोशिश करते हैं तो वो हमें हरा देती हैं। और यही हम लोगों के साथ हुआ कि कल रविवार की शाम हम लोगों ने kharcha-pani को के एडवांस शूट के लिए दी और सुबह तक आते आते हम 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 खबरें हमसे आगे निकल गई।
जी। <laughs> खुद को ही लगने लगता है कि यार ये, ये इसको रोक सकते हैं हम लोग।
हाँ हाँ, वो स्वाभाविक सी बात है कि खबर की दुनिया में दुनिया में हम लोग ये ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम पुरानी खबर पर बात बात करें। खबर हालांकि पुरानी नहीं होती, पर खबर की प्रासंगिकता उस दिन के हिसाब से से आ, कम ज्यादा हो जाती है। और आज हमारे पास बड़ी खबरें हैं, तीन बात बड़ी।
हम्म।
एक खबर तो ये कि भारत में आज GDP का लास्ट क्वार्टर का एस्टिमेट आएगा और पूरे साल का एस्टिमेट आएगा, जो कि लॉकडाउन का सबसे खराब साल था।
हम्म।
हालांकि ये एस्टिमेट के बाद की जो परिस्थिति है हम उसमें पहुंच चुके हैं, तो इसलिए उस रोशनी में भी इसे देखा जाएगा। भारत ने पहली बार मुझे लगता है कि पिछले कई दशकों में इतनी इतनी बार निरंतर कंसिस्टेंटली petrol diesel की कीमतों में बढ़ोतरी देखी। एक महीने में पंद्रह सोलह बार कीमतें बढ़ी बढ़ी। वो आज उसका इस मई महीने की आखिरी बढ़ोतरी आज हमारे सामने आई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में Brent की कीमतें कहाँ पहुंच रही हैं वो हमारी तरफ देखने की बात होगी। और वो बहस बैठने का नाम नहीं ले रही है, जिसके तहत कुछ अर्थशास्त्री सरकार से कह रहे हैं कि नोट छापिए। सरकार कह रही है अरे बजट तो दिया है हमने, पहले पहुंचने तो दीजिए लोगों तक, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या होगा क्या होगा। यही ये तीन महत्वपूर्ण खबरें हैं जो हम आज जिन पर हम kharcha-pani में आपसे चर्चा करेंगे।
हाँ, तो पहली खबर है Brent पे, दूसरी खबर हम लोग प्रायोरिटाइज करते हैं कि अंशुमान जी पहली खबर Brent पे, दूसरा हम लोग इकोनॉमी की जो हालत पे उसको सुधारने के लिए सुझाव आए हैं उस पर बातचीत, और आखिर में चलते चलते GDP. जाहिर है ये बता रहे थे आपको कि GDP के नंबर शाम तक आते हैं, अमूमन पाँच बजे तक आते हैं, और जिस समय हम लोग ये शूट कर रहे हैं उस समय GDP के नंबर्स नहीं आए हैं। तो हम लोग एक तस्वीर को देखने की कोशिश करेंगे कि GDP के नंबर्स कैसे हो सकते हैं, किन वजहों से ऐसे हो सकते हैं और उनके आलोक में आगे का रास्ता कैसा होना चाहिए।
तो पहली खबर, Brent, कच्चा तेल। दाम बढ़ गया अंशुमान जी, रिटेल का भी दाम बढ़ गया है। सौ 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 रुपए के काफी ऊपर अब बात चली गई है। पेट्रोल सौ रुपए को छू गया वाला फ्लैश और टिकर जो है टीवी से पुराना हो चुका है, वो पूरा पूरी पुरानी स्थापना हो चुकी है। सौ रुपए के काफी ऊपर चला जा चुका है आपका रिटेल का प्राइस petrol Diesel का। और आप आ जाइए Brent पे, तो Brent के दामों में भी बढ़ोतरी है। क्या है रिसेंट अपडेट है अंशुमान जी?
सिद्धांत मुझे बहुत आश्चर्य हुआ क्योंकि हम लोग kharcha paani में petrol Diesel की कीमतों को और इससे पहले भी पेट्रोल और फ्यूल की कीमतों का हर कदम, हर छोटा छोटा कदम अंतर्राष्ट्रीय बाजार से लेकर भारतीय बाजार तक परखने की कोशिश कर रहे हैं। सौ रुपए से ऊपर का पेट्रोल एक ऐसी अर्थव्यवस्था में जिस अर्थव्यवस्था में माइनस निगेटिव ग्रोथ हो, भयानक बेरोजगारी हो, हम आ, अगर आप बाकी सारी चीजें बहसें छोड़ दीजिए, क्या कोई भी तर्क, कोई भी लॉजिक पिछले साल साल पिछले छह महीने में आपने सरकार के मुंह से सुना कि इसकी वजह क्या, क्यों हमें इतना हम हमारे ऊपर ये चाबुक लगातार चलाया जा रहा है? हम दुनिया में सबसे महंगा सबसे महंगे ईंधन वाला देश बन चुके हैं और ठीक उस समय जब हर दूसरी खबर गरीबी बेकारी बढ़ने की आती है, उस समय Petrol Diesel की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। और मैंने आपसे कहा जैसा शुरुआत में कि कंसिस्टेंटली इतनी तेज और इतनी लंबी बढ़ोतरी हमने नहीं देखी, तीन से चार रुपए पांच रुपए तक कीमतें बढ़ चुकी हैं। और अगर हमें लगता है कि कि इसके बाद कमी होगी तो हम फिर किसी भ्रम में भ्रम में हैं। भारत में जैसा कि हमने शुरुआत में कहा था और उसमें कुछ लोगों को लोगों को लगा था कि शायद ये बात बात थोड़ी अतिशयोक्तिपूर्ण है कि भारत में सौ रुपए का पेट्रोल नॉर्मल होने वाला है, न्यू नॉर्मल होने वाला है, और हम उस तरफ पहुंच गए। देखिए आज हमारे पास Brent की जो प्राइस मिल रही है वो सत्तर के आसपास की मिल रही है, आज सत्तर डॉलर के आसपास है। अगर आप मुंबई के का जो ऑयल फ्यूचर्स मार्केट है जहां ऑयल ट्रेड होता है, अगर वहां देखें तो वहां चार साढ़े चार परसेंट ऑयल का, का फ्यूचर्स यानी वायदा बाजार ऊपर बढ़ चुका है। हम अधिकतम बढ़ोतरी सिद्धांत उस समय कर चुके हैं जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें सबसे कम थी, थी साठ थी, पैंसठ थी, छाछठ थी, सड़सठ थी, तब हमने अपने लोगों को निचोड़ दिया। तेजी तो अब आई है, अब तेजी शुरू हो रही है। अब गोल्डमैन सैक्स कह रहा है कि दुनिया में में फ्यूल की डिमांड बढ़ रही, अब सत्तर और अस्सी जाएगा तेल, तेल सत्तर से ऊपर निकलेगा, पचहत्तर जाएगा। मुझे सोचकर कल्पना हो आ, करने के सिहरन होती है कि भारत में महंगाई की क्या स्थिति बनेगी जब पचहत्तर क्रूड हो जाएगा। सत्तर तो हो गया आज, पांच पहुंचते देर नहीं लगती। अगर पचहत्तर क्रूड हो गया या अस्सी क्रूड हो गया हो गया तो हम भारत में किस कीमत का पेट्रोल खरीदेंगे। और ये बताता है कि सरकारें सिर्फ अदूरदर्शी ही नहीं है, असंवेदनशील भी है, संवेदनहीन भी है, क्योंकि वो वो भारतीय आम लोगों की की जो के जिंदगी जीने की जो परिस्थिति है उसकी उसकी संवेदना से भी इत्तफाक नहीं रखती, उन्हें ये समझ में नहीं आता कि petrol Diesel की कीमतें बढ़ाने से साठ परसेंट टैक्स है पेट्रोल पर और चौवन परसेंट डीजल पर टैक्स है, तो हम विशुद्ध रूप से टैक्स दे रहे हैं। तो इसलिए Petrol Diesel की कीमतों में बढ़ोतरी पर अगर आपको आश्चर्य नहीं होता है, है तो आप आपकी आपकी आपके आपके साहस को, आपकी आपकी क्षमता को मैं प्रणाम करता हूं करता हूं। और अगर आपको आश्चर्य होता है तो आपको प्रश्न पूछना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यों है, हम दुनिया में इतने अनोखे देश क्यों हैं कि पूरी दुनिया अपने देश अपने यहाँ लोगों को महंगाई से बचाती है, हमारी सरकार हमें हम हमारे लिए हर दूसरे दिन महंगाई की नई खबर लेकर आती है। लेकिन इकोनॉमी की जो राइटिंग ऑन the wall है, जो दीवार पर लिखी इबारत है, वो ये है कि कीमतें लगातार बढ़ती रहेंगी अगर सरकार टैक्स कम नहीं करेगी। और सरकार टैक्स कम नहीं करेगी, अगर सरकार को टैक्स कम करना होता तो जीएसटी काउंसिल ने कम से कम आपकी दवा सस्ती कर दी होती होती।
हम्म।
तो इसलिए ये आउटलुक Petrol Diesel की कीमतों का है। अब इंतजार करिए कि हो सकता है कल ही अगली कीमतें बढ़े, आप एक दिन के गैप के बाद बढ़ती हैं तो दो जून को आपके पास कीमतों में बढ़ोतरी की सूचना है। लेकिन जितनी कीमतें बढ़ी हैं अभी तक, जितनी कीमतें पास ऑन की गई हैं सिद्धांत हम लोगों को Petrol Diesel की, वो वो छाछठ सड़सठ वाले क्रूड की हैं।
अब दूसरी खबर पे चलते हैं। दूसरी खबर है Abhijit Banerjee, नोबेल प्राइज विजेता, अपनी पत्नी के साथ उन्होंने जीता था। और Abhijit Banerjee ने वही बात की है जो कुछ दिनों पहले Uday Kotak कर रहे। एक लंबा चौड़ा interview है, टाइम्स ऑफ इंडिया में प्रकाशित हुआ है। कुछ मेजर्स हैं उसमें, उस मेजर्स को हम लोग अंशुमान जी थोड़ा सा ब्रॉडली मेजर्स को पॉइंट वाइज डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पे, मुझे लगता है। सबसे पहली बात वही Uday Kotak वाली बात जो उन्होंने कहा है कि सरकार को नोट छापना चाहिए। उन्होंने कहा है कि I in favour of printing money even in India for some time. It just seems to me that it was something that we could do in the first wave and it could have saved us a bunch of pain. और we should absolutely do it. उन्होंने कहा है कि ये करना ही चाहिए। और स्टिमुलस के बारे में उन्होंने कहा I would thought that I would have thought that stimulus is actually a good thing and it would increase government revenue, and that's a useful thing from the point of view of anyone worried about how secure the loans are. Anshuman ji, पहली मदद किया इस पर।
पहली चीज तो ये कि स्टिमुलस पर हम लोग लंबी बात कर चुके हैं kharcha paani में, और उसके करेंसी प्रिंटिंग के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, उसकी क्या मैट्रिक्स है भारत में, महंगाई से उसका क्या रिश्ता है, हमारी आपकी जेब से क्या रिश्ता है, इस पर हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। kharcha paani की प्लेलिस्ट पर वो एपिसोड है, तो हम उन सारे डिटेल्स को दोहराना नहीं चाहते। Abhijit Banerjee ने जो दो बात कही कही है उसके उसके संदर्भ में हमें हमें ये समझना पड़ेगा कि बार बार भारतीय अर्थशास्त्री इस बात की सिफारिश क्यों कर रहे हैं और वो किस संदर्भ में कर रहे हैं। दुनिया के अर्थशास्त्री मान रहे हैं कि भारत की सरकार ने अपने कोविड पीड़ितों को दुनिया की तुलना में कुछ भी नहीं दिया मदद के तौर पर, सीधी मदद के तौर पर, जो कि स्पष्ट है।
हम्म।
हम इस पर विस्तार से चर्चा करते रहे हैं कालम के अर्थात में भी और बाकी जगह। इन सब का कहना यह है कि स्टिमुलस लेकर या ये करेंसी प्रिंट करके लोगों के हाथ में दी जानी चाहिए ताकि उनकी जिंदगी थोड़ी सहज हो सके, थोड़ा वो आश्वस्त हो सके भविष्य भविष्य के प्रति। जो Abhijit Banerjee ने कहा है, Abhijit Banerjee इकोनॉमिक्स के इकोनॉमिक्स के अर्थशास्त्रियों के समूह से आते हैं जो मानते हैं कि सरकार को अधिकांश पैसा सोशल वेलफेयर पर खर्च करना चाहिए, लोगों की जिंदगी बेहतर होगी, उनके खर्च बढ़ेंगे तो इकोनॉमी बढ़ेगी, जो एक स्थापित आर्थिक सिद्धांत है जिसको पूरी दुनिया में आजमाया गया है। इसके ठीक विपरीत आज वित्त मंत्री का एक बड़ा इंटरव्यू छपा है जिसमें उन्होंने पलटकर एक सवाल पूछा है कि कितना स्टिमुलस और चाहिए चाहिए बीस लाख करोड़ वो याद दिलाना चाहते हैं कि हमने पिछले साल दिया था था और बजट इतना बड़ा आया है, उस बजट को लोगों तक पहुंचने दीजिए, अभी तो बजट आए हुए दो महीने हुए हैं, हैं पहले तिमाही बीतने दीजिए और स्टिमुलस की जरूरत नहीं होगी होगी ऐसा उनका संकेत है। और एक हिस्सा वो आ, कल घोषित कर चुके हैं जिसके ऊपर हम आ, बाद में कभी बात करेंगे कि जो उन्होंने आ, जिस स्कीम की आ, की घोषणा कल वित्त मंत्रालय ने की थी आ, जो कि इमरजेंसी क्रेडिट गारंटी स्कीम थी। अब यहाँ वो दुविधा ये है कि जिस पर जिससे जहां जो हमें समझना जरूरी है कि सरकार की दुविधा सिर्फ यही नहीं है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में घाटा बहुत बड़ा है, GDP का नब्बे नब्बे फीसदी है, और हम लैटिन अमेरिका वाली परिस्थिति की तरफ देख रहे हैं जहां सरकारों का घाटा बहुत बड़ा था, उन्होंने खर्च तो खूब किया लेकिन वो घाटा नहीं संभाल पाई और कर्ज के, के जाल में फंसती चली गई डोमेस्टिक डेट के, जो समस्या हमने लैटिन अमेरिका के देशों में देखी थी। और उसके बाद भी एक दूसरी बड़ी समस्या है जो बात Abhijit Banerjee या बाकी अर्थशास्त्री भी समझ रहे हैं, लेकिन उनका मानना यह है कि सरकारें अगर कोशिश करें तो ऐसा हो सकता है। भारत में एक्सपेंडिचर की पाइपलाइन, सरकार के एक्सपेंडिचर की पाइपलाइन और बैंडविड्थ बहुत कम है।
हम्म।
ये समझना जरूरी है कि जो सरकार सामान्य दिनों में अपने बजट का पूरा आवंटन खर्च नहीं कर पाती, अगर आप सरकार के बजटों को सीरियस से देखते चले जाइए, आप मंदी 2017-18 से शुरू उससे पहले के बजट देखते चले जाइए, सरकारें अपने विभागों को जितना पैसा देती हैं उतना पैसा भी वो खर्च नहीं कर पाती कर पाते।
हम्म।
तो एक मुश्त बड़ा पैसा आ जाने से भी सरकारों के हाथ में वो खर्च कैसे करें, करेंगी, क्योंकि उनके पास खर्च का कोई कोई स्ट्रक्चर, कोई ट्रांसपेरेंट ढांचा नहीं है। अंततः वो बर्बाद होता है, भ्रष्टाचार में जाता है, बाकी जगह जाता है। हमने अभी कोविड के दौर में देखा कि पिछले एक साल में साल में सरकारों को, केंद्र सरकार से राज्य सरकारों को कोविड पर खूब पैसा मिला, वर्ल्ड बैंक से भी पैसा आया, केंद्र सरकार ने भी स्पेशल एलोकेशन किया, पर ना तो ऑक्सीजन प्लांट लगे, ना अस्पतालों में बेड बढ़े, ना दवाओं की आपूर्ति बढ़ी, ना डॉक्टरों की भर्ती हुई, ना एम्बुलेंस बढ़ी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पूरा का पूरा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जहां खड़ा था वहीं खड़ा हुआ खड़ा था।
हम्म।
तो ये हमें बताता है कि महामारी के दौरान जब राज्य सरकारों, केंद्र सरकारों के पास पैसा था, कर्ज था, सब कुछ उपलब्ध था, तब भी वो खर्च नहीं कर सकी। तो मैं हमेशा इस बात को, आ, को ये इस सुझाव को सिर्फ महंगाई के संदर्भ में ही नहीं दे, देखने की देखता हूं, जिस पर हम जिस पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि आप अगर मनी सप्लाई बढ़ाएंगे बाजार में तो महंगाई बढ़ेगी और महंगाई वैसे ही ग्यारह बारह फीसदी पर है। हमें इसका दूसरा पहलू भी सिद्धांत समझना जरूरी है कि क्या सरकार के पास कैपेसिटी है खर्च करने की, बैंडविड्थ है सरकार सरकार के पास खर्च करने की। हम इंफ्रास्ट्रक्चर पर जितनी घोषणाएं पिछले पंद्रह साल में बजटों में सुन चुके हैं सिद्धांत, अगर उनको आप एक बार बैक टू इन्वेलप जोड़ डालिए, जितने लाख करोड़ के पैकेज हैं पैकेज हैं भारत में कितना पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे एलोकेट हो चुका है, पर वहीं खड़े हुए हैं।
हम्म।
तो होता यह है कि सरकारों को, अगर सरकारों को जन कल्याण करना है तो उन्हें अपनी बैंडविड्थ बढ़ानी होगी, उन्हें सही टारगेटेड ग्रुप बनाने होंगे और उन टारगेटेड ग्रुप तक पैसे पैसा पहुंचाना इंश्योर करना होगा।
हम्म।
तो ये बहस चलती रहेगी। सरकार इस पर कान नहीं दे रही है।
वो नहीं सुन रही है, उसको लगता है कि उसने पर्याप्त पैसा सिस्टम में डाल दिया है, है बजटों में पर्याप्त आवंटन हो चुका है और जो भी वो इसके अतिरिक्त करने में इंटरेस्टेड है वो शायद बैंकों के कर्ज के जरिए ही करना चाहती है।
ऐसा ही कुछ Abhijit Banerjee भी कहते हैं। उनसे पूछा गया इस इंटरव्यू में अंशुमान जी कि government to be bold in, would you suggest that government should be bold in spending rather than be constrained by rating agency and bond market? उन्होंने कहा कि हाँ, मैं हमेशा से ऐसा ही कहता रहा हूँ, सरकार को बोल्ड होना चाहिए स्पेंडिंग के अर्थों में। और if I were the rating agency and I really thought hard, I would think it would be a good thing. Right now, going into recession would not be a, even for bond ratings, because I think the government tax capacity has already shrunk. जो बात आप कह रहे हैं, uh, before, because of the lockdown, it has to be, it has to redistribute. So unless it prints money, it will probably not be able to give the economy enough of, of demand boost. I would have thought they might actually appreciate the fact that government is making an effort to keep growth going. They मतलब rating agency
यही बात मैं आपसे कर रहा हूँ, यही बात मैं आपसे कह रहा हूँ, जो बात Abhijit Banerjee ने की। Abhijit Banerjee सैद्धांतिक रूप से इस बात से सहमत हैं और उनका सारे सिद्धांत पश्चिम की उन अर्थव्यवस्थाओं से आते हैं जहां उन्होंने डॉलर या यूरो प्रिंट करके अपनी अर्थव्यवस्थाओं में पैसा डाला है। पर जैसा मैंने पिछली बार कहा था कि मनी प्रिंटिंग हमारे लिए और अमेरिका के लिए या यूरोप के लिए या जापान के लिए बिल्कुल दूसरी तरीके की परिस्थिति, हम दूसरी तरीके की सरकारें चला रहे हैं।
दो अलग अलग चीजें।
हमारे यहाँ सरकारें अपने ऊपर जितना खर्च करती है उतना हमारे ऊपर खर्च नहीं करती।
हम्म।
हमसे लिया हुआ टैक्स भी तुमको नहीं मिलता वापस, वापस हमसे लिया हुआ टैक्स भी हमारे काम पर खर्च नहीं होता। वहां पर सोशल वेलफेयर स्टेट का एक बहुत स्ट्रांग मॉडल डेवलप हो चुका है, जिस मॉडल में लोगों तक पेचेक प्रोटेक्शन, लोगों तक अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स पहुंचाने के पाइपलाइंस बने हुए हैं, स्ट्रक्चर बने हुए हैं जिनसे जिनसे उनके पास तक जाता है। हमारे यहाँ जो प्रायोरिटी रही है सरकारों की वो ये रही है कि आप घाटे को कंट्रोल में रखिए, क्योंकि अगर आप घाटा नियंत्रित नहीं करेंगे तो महंगाई बढ़ती चली जाएगी। Abhijit Banerjee उस दुविधा की तरफ इशारा कर रहे हैं, हैं आप भारत में, में एक बड़ा ग्रुप अर्थशास्त्रियों का इकोनॉमिक सर्वे तक इस बात की तरफ इशारा करता है कि फिस्कल कंट्रोल हमारा बेटर होना चाहिए, नहीं तो हम क्राइसिस में चले जाएंगे।
हम्म।
तो ये इस दुविधा के बीच हम खड़े हुए हैं, ये सुझाव आते रहेंगे। लेकिन अगर वास्तव में आप कवर से इन इन बहसों को थोड़ा अलग हटकर देखें, जहां हमें हमारे दर्शकों को, अपने kharcha pani के दर्शकों को समझने की जरूरत है कि उनके दिमाग में सवाल हमेशा आता है, वो बीस लाख करोड़ का पैकेज गया कहाँ, किसको मिला वो पैकेज, सरकार क्या उसके बेनिफिशियरीज की कोई लिस्ट बता सकती है हमको, कितनी कंपनियों को मिला, वो भी वो इससे पहले दी गए बजट के, इसके बाद घोषित बजट का कितना खर्च हुआ। ये सिर्फ बताता है कि पैसा होना सरकार के पास, चाहे वो करेंसी प्रिंट करके आई हो, चाहे आपसे टैक्स के जरिए वसूली गई हो, चाहे से petrol Diesel पर निचोड़ कर वसूली की गई हो, भारत की सरकारों को टैक्स वसूलना, घाटा बढ़ाना, कर्ज लेना आता है, खर्च करना नहीं आता।
हम्म।
उन्हें वहां खर्च करना ही नहीं आता जहां आपको खर्च करने की आपकी जरूरत है। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण आपके सामने कोविड है।
हम्म।
अगर उन्हें खर्च करना आता तो आप ऑक्सीजन के लिए गुरुद्वारे के लंगर में नहीं खड़े होते ऑक्सीजन सिलेंडर लेने के लिए लेने के लिए कि आपके परिवार के का, का व्यक्ति जो है उसके लिए आप गुरुद्वारे के लंगर से ऑक्सीजन का सिलेंडर ला रहे होते, अगर उन्हें खर्च करना तो उन्हें खर्च करना नहीं आता आता।
हम्म हम्म।
और इसलिए स्टिमुलस, जब भी हम स्टिमुलस की बात करते हैं, पैसा छापने की बात करते हैं, तो अंततः वो हमारे सर पर आकर फटता, उसकी महंगाई की कीमत हम ही को चुकानी पड़ती
हम्म। मतलब आपका मतलब है कि पैसा छापना एक अलग मेजर है, सरकार को अपनी स्पेंडिंग को देखना चाहिए, उसको रेगुलेट करना चाहिए, उसको और ओपन करना चाहिए,
है। स्पेंडिंग को एफिशिएंट करना चाहिए, स्पेंडिंग को टारगेट करना चाहिए।
एफिशिएंट।
जितने विभाग आप चला रहे हो, जितने मंत्रालय आप चला रहे हो, पिछले एक साल में उन मंत्रालय ने कुछ नहीं किया, बने हुए हैं। स्पेंडिंग का, सरकार की स्पेंडिंग का मतलब यह है कि या तो वो आपकी जिंदगी बेहतर करे या इकोनॉमी में डिमांड बेहतर करे, दो ही तो तरीके से है। जिंदगी बेहतर करने का मतलब क्या, आपको अच्छा स्कूल दे, आपको अच्छी दवा दे, आप, आपको अच्छा हॉस्पिटल दे, और आप डिमांड बेहतर करने का मतलब है कि वो इकोनॉमी में ऐसी जगह पैसा लगाए जहां लोगों को रोजगार मिले। इसके अलावा तो सरकार का खर्च करने का कोई मतलब नहीं। तो बहुत बेसिक आ, आसान सी अर्थव्यवस्था की है। इसीलिए मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग इतनी सारी चीजों में घुमा के ले जाते हैं, भाई सरकार टैक्स लेती दो ही काम करती है, या तो आप हमको अच्छी सेहत दीजिए, अच्छी सड़कें दीजिए, अच्छी व्यवस्था दीजिए, और या हमको अच्छे रोजगार के लिए के लिए इकोनॉमी में इन्वेस्ट करिए। तो वो दोनों चीजें सरकार नहीं कर पाती है। इसीलिए दुनिया के सारे Economist मानते हैं कि भारत में करेंसी प्रिंटिंग का मतलब है महंगाई बढ़ना, महंगाई बढ़ने का मतलब है करेंसी डिवैल्यू होना, रुपए रुपए का कमजोर होना। और ये पूरा जो विशियस साइकिल है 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 जब जो कि दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं के लिए वर्चुअस साइकिल है, सुचक्र है है।
हम्म।
करेंसी प्रिंट करते हैं वो तो उनकी इकोनॉमी में परचेजिंग पावर बढ़ती है।
हम्म।
जब उनके यहाँ परचेजिंग पावर बढ़ती है तो उनकी कंपनियां ज्यादा प्रोड्यूस करती है, उनकी कंपनियां ज्यादा प्रोड्यूस करती हैं, ज्यादा खपत होती है तो ज्यादा लोगों को रोजगार मिलता है।
हम्म।
हमारे यहाँ बिल्कुल उल्टा होता है, हमारे करेंसी प्रिंट होती है तो सरकार का कर्ज बढ़ता है, सरकार का कर्ज बढ़ता है तो बाजार में महंगाई बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है तो बेकारी बढ़ती बढ़ती है।
हम्म।
तो वो जो ये फर्क समझना समझना हमारे लिए जरूरी है।
इसके अलावा कुछ एक रोचक चीजें हैं, जैसे डायरेक्ट कैश ट्रांसफर जैसी चीजों को लेकर उन्होंने तो कहा है कि ऐसा होना चाहिए। तमिलनाडु का उदाहरण उन्होंने दिया है अंशुमान जी, और बड़ा रोचक है कि तमिलनाडु में जो पीडीएस पीडीएस सिस्टम है उसका उपयोग किया गया सारे कैश हाउस होल्ड्स में कैश देने के लिए। Also right now we are starting the fiscal year, so for the rural area. और इसके अलावा जो गांवों के लिए उन्होंने कहा है, गांवों के लिए सरकार को डेढ़ सौ दिनों का मनरेगा, सौ दिनों की अपेक्षा डेढ़ सौ दिनों का मनरेगा काम गारंटी करना चाहिए, गारंटेड इतना करवाना चाहिए सरकार को, ताकि जॉब लॉसेस कोई प्रिवेंट किया सके, कैशेस भी हाथ, कैश भी हाथ में पहुंच सके। This is मतलब हम लोग काफी समय से ये बातें करते रहे हैं अंशुमान जी, kharcha pani में भी अर्थात।
हाँ, इस पर तो देखिए डायरेक्ट डायरेक्ट टैक्स कैश ट्रांसफर की हमने बहुत सारी सफलता सुनी कोविड से पहले तो, पर कोविड के बाद डायरेक्ट कैश ट्रांसफर की का इस्तेमाल ही नहीं हुआ कहीं। डायरेक्ट कैश ट्रांसफर की जरूरत उन लोगों की थी जो यहाँ से, से शहरों को छोड़कर पैदल अपने गांव चले गए थे, उन्हें पैसा दिया जा सकता था डायरेक्ट कैश ट्रांसफर से, कहाँ मिला उनको डायरेक्ट कैश ट्रांसफर? सबसे भयानक आपदा, सबसे भयानक बेरोजगारी, सबसे भयानक गरीबी के बीच में भी उन्हीं स्कीमों तक सीमित रही जिन स्कीमों में पहले चलती रही किसानों को और बाकी बाकी सारी चीजों पर। फिर मैं वही कहता हूँ, डायरेक्ट कैश ट्रांसफर की बैंडविड्थ बढ़ाई गई क्या, उसे नए एरियाज में टेस्ट किया गया?
हम्म।
यही तो सबसे अच्छा समय था जब आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को सीधी मदद पहुंचा सकते थे डायरेक्ट कैश ट्रांसफर के जरिए, जनधन खातों के जरिए, जिसे हमने इतनी बड़ी सफलता के तौर पर पर बड़ा मान, माना था। तो ये सारी स्कीमें, अब आप डायरेक्ट कैश ट्रांसफर को अगर ब्राजील से या बाकी जगह से कंपेयर करेंगे, उन्होंने इन स्कीमों को संकट में इस्तेमाल किया। मनरेगा जो संकट के लिए बनाई बनाई गई थी, Abhijit Banerjee का कहना सही है, मनरेगा में में काम की अवधि बढ़ाई सक, जा सकती थी, मनरेगा में मजदूरी बढ़ाई जा सकती थी। मनरेगा पिछले साल से हम इस पर चर्चा सुने कि शहरों में मनरेगा आएगी, एक साल हो गया पर शहरों में मनरेगा का कोई विचार ही नहीं।
हम्म।
सबसे आधा दिहाड़ी मजदूर आपको शहर में दिखाई देता जो गांव छोड़कर आता, उसके पास काम करने के लिए नहीं। तो अगर आप ध्यान से देखें ना तो पूरी मंदी से लड़ने की रणनीति जिस पर हम चर्चा कर चुके हैं उसमें आम लोग केंद्र में नहीं है, है, है।
हम्म।
उसमें आपकी हमारी जिंदगी बेहतर करने की, की व्यवस्था केंद्र में नहीं है, वो पूरी की पूरी व्यवस्था सस्ता कर्ज देकर उद्योगों तक सीमित है। और इसलिए ये ये चुनौती ज्यादा बड़ी, और इस व्यवस्था में भी सरकार ने आम लोगों की मदद किए बगैर सिद्धांत नब्बे परसेंट डेट GDP का कलेक्ट कर लिया साल भर में, जबकि आपकी हमारी जिंदगी में या किस सड़क पर काम करने वाले मजदूर की जिंदगी में एक साल में सरकार ने कोई वैल्यू एड नहीं किया, उसे कुछ भी नहीं दिया दिया दिया।
हम्म।
उसके बाद भी सरकार ने इतना कर्ज कलेक्ट कर लिया। इसलिए ये बात चुनौतीपूर्ण है। अब अलग अलग राज्यों के अलग अलग मॉडल हैं जिन पर हम कभी बाद में विस्तार से चर्चा कर सकते हैं। हर राज्य ने अपने यहाँ अलग अलग कुछ अच्छे मॉडल डेवलप किए हैं, केंद्र सरकार को उन्हें सीखना चाहिए, उन्हें एक साथ लाकर एक जगह बिठाना चाहिए और देखना चाहिए कि तमिलनाडु क्या अच्छा कर रहा है, गुजरात क्या अच्छा कर रहा है, महाराष्ट्र क्या अच्छा कर रहा है, और क्या उसे स्केल अप करके नेशनल लेवल पे ले जाया जा सकता है।
हम्म। हम्म। और इसमें आखिरी पॉइंट वही है अंशुमान जी इस पूरे इंटरव्यू में, तीसरी वेव को लेकर। तीसरी वेव को लेकर जब आप जो प्रोडिक्शंस हैं टाइम के, अभी हम जून में जा रहे हैं धीरे धीरे, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक माना जा रहा है कि थर्ड वेव आ सकती है। क्या होगी, आएगी भी कि नहीं आएगी, कितनी सीवियर आएगी, नहीं पता। लेकिन ये वही समय है जब दिवाली वाला समय, जब पब्लिक स्पेंडिंग थोड़ी सी बढ़ी दिखाई देती है, थोड़ी ही सही लेकिन बढ़ी दिखाई देती है। लोग मार्केट में जाते हैं, तमाम किस्म की खरीदारियां करते हैं। उस समय तक चीजें नहीं सुधरी, अभी चीजें नहीं सुधरी तो उस समय ये चीजें फिर से लौट के आएंगी और मतलब कहते हैं कि घाव पर नमक छिड़क देने वाली स्थिति होगी।
तीसरी वेव का हम कह नहीं सकते कि कितनी भयावह और कैसी होगी हमें नहीं पता, जैसा आपने कहा, लेकिन पिछले साल से साल बहुत फर्क है। पिछले साल हमने लॉकडाउन के बाद ठीक दिवाली के समय बाजार खुलते, थोड़ा बहुत लोगों की के, के जीवन में में बढ़ोतरी होते, खर्चा करते हुए देखा था और हमें पेंटअप डिमांड दिखाई पड़ी थी, जिस जिसका कुछ असर हमें GDP के numbers में दिखाई पड़ेगा, जिस जो अगली खबर है जिस पर हम चर्चा करने वाले वाले। लेकिन इस साल परिस्थिति ज्यादा विकट है। एक तो हम बड़ी गहरी मंदी में हैं, हैं माइनस नौ माइनस दस परसेंट की मंदी पिछले साल के हिसाब से है, जो जो तीन क्वार्टर्स के आंकड़ों के हिसाब से। फिर ये तीन महीने का की जबरदस्त बीमारी, मौतें और त्रासदी है। इसके बाद गांव में फैला कोविड है जो अभी वापस आने में, ठीक होने में समय लगेगा। तो मुझे नहीं लगता कि भारत का जो बिजी सीजन है, जिसको हम बिजी सीजन या फेस्टिव सीजन कहते हैं, जो त्योहारों के साथ शुरू होता, वो उतना चीयरफुल या फुल या उतना गुलजार पिछले बार की तुलना में होगा, क्योंकि उसके पीछे दो बड़े फैक्टर हैं। पिछले बार के जॉब लॉसेस के ऊपर over and above last year's unemployment, new unemployment has came in.
हम्म।
पिछले साल के नौकरियां तो लौटी नहीं, मतलब जो गए तो वो वापस आए ही नहीं, और जो थे और वो भी चले चले गए। गांव में में इस बार कोविड फैलने के कारण ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर भी गहरा गहरा असर पड़ा है। तो अगर तीसरी वेव उस दौरान आती है जिस दौरान आप उम्मीद कर रहे हैं, तब तो फिर आ, काफी विकट परिस्थिति होने वाली। और इसलिए इस साल के GDP पर अब लोगों का फोकस ही नहीं रहा, जिस पर हम अभी चर्चा करने वाले हैं। अब लोगों का उसका हाँ उस लोगों का फोकस तो अब इक्कीस बाईस के GDP पर है, जो दूसरी और तीसरी वेव का GDP होने वाला है।
हाँ, बस। हाँ, और GDP के numbers जैसी बात हो रही है, GDP के numbers आज शाम को आने वाले हैं। आ, इस एपिसोड को जब हम शूट कर रहे हैं तब तक नंबर नहीं आए हैं, लेकिन हम एक तस्वीर देखने की कोशिश कर सकते हैं कि अंशुमान जी, GDP के जो numbers आ रहे हैं वो क्या reflect करेंगे। जाहिर सी बात है, पहले वेव, सेकंड वेव का जो उत्तरार्ध था वो थोड़ा बहुत दिखाई देगा। इस तिमाही में जो सेकंड वेव खींच के चली आई, आपके दो महीने तो बर्बाद हो ही गए इस तिमाही के, अप्रैल और मई पूरा चला ही गया, तो इस साल वाली GDP में वो भी reflect होगा। आगे आने वाले मेजर्स किस तरह के हो सकते हैं अंशुमान जी?
तो आप आ, ये इस तिमाही के जो ये जो आज आंकड़े आएंगे, ये हमें दो चीजें बताएंगे। एक तो हमें ये बताएंगे कि पिछले वित्त वर्ष वर्ष को फाइनली हमने कितने नुकसान के साथ खत्म किया। वो माइनस सिक्स होता है, माइनस सेवन होता है, माइनस एट या माइनस नाइन होता है, ये हमें पता चलेगा। लेकिन वो नेगेटिव रहेगा। भारतीय अर्थव्यवस्था लगातार चार तिमाहियों तक नकारात्मक रहेगी, नेगेटिव रहेगी, रिसेशन रहेगी, ये चीज उससे प्रूव हो जाएगी। दूसरी चीज ये कि उस तिमाही में जो थोड़ी बहुत हमें वॉलेटिलिटी, थोड़ा बहुत बढ़ोतरी दिखाई दी, वो ग्रीन शूट्स कितने मजबूत थे, थे उनका भी एक छोटा सा संकेत हमें मिल जाएगा। लेकिन इसके बाद की जो तिमाही है जिसमें इस समय हम हैं, यानी 2021-22 की जो पहली तिमाही, वो ज्यादा मूल्यवान है, वो ज्यादा कीमती है, क्योंकि यहीं से हमें रिकवरी की उम्मीद थी। यहाँ से हमें उम्मीद थी कि पिछला साल माइनस चौबीस परसेंट है तो इस साल हमें तेज ग्रोथ दिखाई पड़ेगी। और इसके बाद का बाद के जो क्या के जो की जो तिमाहियां हैं उन पर काफी कुछ निर्भर था। और अप्रैल के बाद से भारत के इस साल के आकलनों में तेजी से रिडक्शन शुरू हुआ, जिस पर हमने चर्चा किया। माइनस चौदह से घटते घटते, मतलब चौदह परसेंट से घटते घटते नौ परसेंट और आठ परसेंट के आसपास आ गए। तो अगर आप एक मोटा हिसाब लगा के सोचो, अगर हम आंकड़ा आएगा तो उसमें स्पष्ट होगा होगा। अगर हम मान के चलें कि भारत का कि पिछला पिछला वित्त वर्ष सिद्धांत माइनस सात परसेंट पर खत्म होता है, शून्य से सात फ़ीसदी नीचे होता है, और इस साल भारत की आर्थिक विकास दर सात परसेंट रहती है, तो हम ज़ीरो पर ये साल खत्म करेंगे।
सेटल हो जाएँगे, इक्वेट हो जाएगा।
ज़ीरो पे जाकर तो हमारी बढ़ोतरी फिर उसके बाद शुरू होगी, वहाँ से जो ग्रोथ आएगी वो एक्चुअल ग्रोथ होगी, नहीं तो ये तो पिछली ग्रो, ग्रोथ की रिकवरी होगी क्योंकि इसमें एक बेस इफ़ेक्ट आता है। बाकी ज्यादा फोकस अब अगले वित्त वर्ष के आंकड़ों पर, पर रखना होगा।
और ये था हमारा आज का kharcha-Pani. आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अपना ख्याल रखिएगा, सवाल पूछिएगा, सुझाव दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।